हेलो बच्चों, जो अगला आपका टाइप आता है, तो जो जितने भी आपके सिंपल से कॉन्टैक्ट फोर्सेज होते थे वो हमने एक्सप्लेन कर दिए। टेंशन बता दी मैंने आपको, कॉन्टैक्ट force के बारे में बताया आपको, और मस्कुलर force के बारे में बताया। तो अब हम देखेंगे जो अगला है वो है हमारा नॉन कॉन्टैक्ट force. नाम से बेटा पता चल रहा है, ऐसा force जो किसी ऑब्जेक्ट को बिना टच किए उसके ऊपर लगाया जाए, इस प्रकार के फोर्सेस को नॉन कॉन्टैक्ट force कह देते हैं। ठीक है, लिख रखा है यहाँ पे। जैसे मैग्नेट दिख रही सिंपल से आपको, ये जो मैग्नेट दिख रही है, एक मैग्नेट लोहे के टुकड़ों को, आयरन के टुकड़ों को या और दूसरी मैग्नेट को, अदर मैग्नेट को जब अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है तो बिना कॉन्टैक्ट में आए ही उसको अपनी तरफ क्या कर लेती है, अट्रैक्ट कर लेती है। तो एक एग्जाम्पल है, एक जो मैग्नेट होती है, चुंबक होती है जिससे बच्चे खेलते हैं, वो एक नॉन कॉन्टैक्ट force का एग्जाम्पल है। आपको दिख रहा होगा नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस। डेफिनेशन आपकी, the non contact forces are forces that can affect objects even when they are not touching. यानी कि नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेज ऐसे फोर्सेज होते हैं जो किसी भी अदर ऑब्जेक्ट को प्रभावित कर सकते हैं बिना उनके फिजिकल कॉन्टैक्ट में आए, उनको बिना टच किए। ऐसे फोर्सेज को नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेज कहा जाता है। एक एग्जाम्पल सिंपल सा मैग्नेट का मैंने आपको बताया। दूसरा आपका एग्जाम्पल है अर्थ का ग्रेविटेशनल force, ग्रेविटी जिसको हम बोलते हैं, जिसकी वजह से हम अर्थ के ऊपर टिके हुए हैं। ग्रेविटी ही वो force है जिसकी वजह से अर्थ के ऊपर वायुमंडल एग्जिस्ट करता है। चंद्रमा के पास ग्रेविटी कम है तो जो मून के ऊपर ग्रेविटी कम होने की वजह से क्या होता है, मून का कोई भी एटमॉस्फेयर ही नहीं है। अर्थ के पास अच्छी खासी ग्रेविटी है, force है, उसी की वजह से अर्थ के ऊपर एटमॉस्फेयर है। और जो मून है हमारा कभी बना होगा तो उसके ऊपर कभी कोई गैस अगर जनरेट भी हुई होगी, पैदा हुई होगी, तो वो सारी गैसेज को अर्थ ने क्या कर लिया, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया। क्योंकि अर्थ के नज़दीक कौन है, आपका moon. Moon is a natural satellite of earth. तो नेचुरल सैटेलाइट पास से जब वो घूमती है तो उसका जितना भी एटमॉस्फेयर था उसको अर्थ ने कैप्चर कर लिया, अपनी तरफ क्या कर लिया, अट्रैक्ट कर लिया, और इसी वजह से अर्थ के ऊपर कोई एटमॉस्फेयर नहीं बन पाया। ठीक है, आगे क्या बोलता है, एग्जाम्पल देके बता रहा है, मैग्नेट कैन अट्रैक्ट और रिपेल ए ऑब्जेक्ट थ्रू, ठीक है, विदाउट टचिंग देम। यानी कि मैग्नेट क्या करती है, चीजों को अपनी तरफ खींच सकती है बिना उनको कॉन्टेक्ट में आए। ठीक है, तो बेटा ये एग्जाम्पल था आपका नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस का।
अगला जो आपका force है वो है मैग्नेटिक force. मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया है, यहाँ पे और अच्छे तरीके से देख सकते हो। मैग्नेट आयरन के पार्टिकल्स हैं रेड रेड कलर के, इनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है बिना कॉन्टेक्ट में आए। Magnet force is a force that attract और रिपेल मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट, ठीक है। It is push और पुल exerted by a magnet. और एक मैग्नेट दूसरी मैग्नेट को अट्रैक्ट भी कर सकती है और रिपेल भी कर सकती है, ठीक है। तो जो मैग्नेटिक force होता है वो अट्रैक्टिव भी होता है, रिपल्सिव भी होता है, यानी कि चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट भी कर सकता है और चीज़ों को पुश भी कर सकता है, ठीक है। जैसे आपको सभी को पता होगा, छोटी क्लासों में आपने पढ़ा होगा, नॉर्थ नॉर्थ पोल जो होते हैं किसी भी मैग्नेट के, वो क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करते हैं, यानी कि दूर धकेलते हैं। अगर ये नॉर्थ इस तरफ है तो दूसरे नॉर्थ को दूसरी तरफ पुश करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो जो लाइक पोल होते हैं मैग्नेट्स के, वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, और अगर हम अपोजिट पोल को एक दूसरे के सामने ले आते हैं नॉर्थ साउथ को, तो बेटा वो एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करने का काम करते हैं, यानी कि अपनी तरफ खींचने का काम करते हैं। तो जो मैग्नेटिक force होता है अट्रैक्टिव भी होता है, रिपल्सिव भी होता है। इसी प्रकार से हम समझ सकते हैं, जैसे साउथ साउथ पोल, अगर मैग्नेट के साउथ साउथ पोल एक दूसरे के सामने आ जाएंगे तो वो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, क्योंकि ये दोनों क्या है, लाइक forces. अगर हम इसको डायग्राम के द्वारा समझना चाहें तो ऐसे समझ सकते हैं। मान लो ये आपकी एक बार मैग्नेट है, इसका ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है, और इसी प्रकार से एक दूसरी बार मैग्नेट है, ठीक है, इसका ये साउथ पोल है और इसका ये नॉर्थ पोल है। तो ये दोनों मैग्नेट के बिल्कुल लाइक लाइक पोल एक दूसरे के सामने है, यानी कि साउथ पोल और साउथ पोल दोनों के नज़दीक है, बिल्कुल एक दूसरे को फेस कर रहे हैं। तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो this is called magnetic forces. अगर मैं इनका चेंज कर देता हूँ, अगर मैं इसको चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे हम बना देते हैं अगर नॉर्थ पोल, ठीक है, ड्रॉ करते नॉर्थ पोल। अब ये मैग्नेट और ये इसका अपोजिट दूसरी साइड में साउथ पोल हो जाता है। तो ये क्या होगा, अब ये मैग्नेट एक दूसरे को क्या करेंगी, अट्रैक्ट करेंगी। क्यों करेंगी, क्योंकि इन दोनों के दोनों के साउथ और नॉर्थ पोल एक दूसरे को फेस कर रहे हैं और दोनों एक दूसरे को फेस करते हैं, एक दूसरे के सामने हैं, तो अपोजिट पोल है। अपोजिट पोल एक दूसरे को क्या करते हैं, लाइक करते हैं। लाइक करते हैं तो एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। जिस प्रकार से आपने पढ़ा होगा नेगेटिव नेगेटिव चार्ज रिपेल करते हैं और नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। वही सेम चीज़ है। तो ये जो force आपका ये है मैग्नेटिक force, ठीक है, जो किसी भी मैग्नेट के द्वारा दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर लगाया जाता है, मैग्नेटिक सब्सटेंसेस के ऊपर लगाया जाता है।
जो हमारा अगला force है वो है बेटा ग्रेविटेशनल force. अर्थ है हमारी, क्लाउड्स दिखा रखे हैं आपको यहाँ पे एनिमेशन में। तो सिंपल सा जो ग्रेविटेशनल force होता है वो ऐसा force होता है जो अर्थ की ग्रेविटी के द्वारा, अर्थ के द्वारा लगाया जाता है। यानी कि जो ग्रेविटेशनल force होता है वो किसी भी ऑब्जेक्ट के द्वारा लगाया जाता है। जिस भी ऑब्जेक्ट के पास इस यूनिवर्स में मास है उसके पास ग्रेविटेशनल force है। मास अगर किसी भी ऑब्जेक्ट के पास होगा तो उसके पास ग्रेविटेशनल force होगा। और अर्थ के पास बहुत सारा मास है, बहुत बड़ी अर्थ, बहुत भारी है, तो इसी वजह से क्या होता है, अर्थ के पास क्या है, ग्रेविटेशनल force है। इसी ग्रेविटेशनल force की वजह से मैंने अभी बेटा आपको बताया था कि अर्थ के चारों तरफ अर्थ का वायुमंडल है, ठीक है। तो जिस भी ऑब्जेक्ट के पास मास है उन सभी के पास ग्रेविटेशनल force होता है। अगर आपके हाथ में पेन है और उस पेन का भी कुछ मास होगा तो वो पेन भी क्या होगा, वो भी एक क्या है, ग्रेविटेशनल force का एग्जाम्पल है, ठीक है। चलो, तो ग्रेविटेशनल force ऐसा force होता है जो चीज़ों में उनके मास की वजह से जनरेट होता है। तो this is called gravitational force. अगर आप इंग्लिश में डेफिनेशन देखना चाहेंगे तो देख सकते हैं, gravitational force is a force which, which an object attract, ठीक है, another object towards itself. The earth pull object towards, ठीक है, itself due to the gravitational force. यानी अर्थ को, अर्थ हर चीज़ को अपनी तरफ खींच के रखने का काम करती है, हर चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। क्यों करती है? क्योंकि उसके पास एक force है और उसको बोलते हैं ग्रेविटेशनल force, ठीक है। और इसी ग्रेविटेशनल force की वजह से बारिश होती है, नीचे आते हैं आपकी जो क्लाउड से जो बूंदें नीचे आती है वो नीचे की तरफ आने का काम करती है। अगर ग्रेविटी नहीं होती तो नीचे बारिश होती ही नहीं। अगर ग्रेविटी नहीं होती तो आपका अर्थ पे वायुमंडल नहीं होता। अगर ग्रेविटी नहीं होती तो बेटा माउंटेन से आपके नदियाँ नीचे नहीं आती, मैदानी इलाकों में नहीं आती और जाके समुद्र में नहीं मिल जाती। तो ये ग्रेविटी ही है जो अर्थ के ऊपर लाइफ फॉर्म करती है, लाइफ के चक्कर को चला के रखती है, लाइफ की साइकिल को चला के रखती है। तो जो सारी वाटर साइकिल होती है वो भी ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड है। कैसे? जैसे समुद्र के अंदर बहुत सारा पानी होता है, वो सूर्य की रोशनी से गर्म होता है, क्लाउड्स बनते हैं ऊपर, और वही क्लाउड क्या करते हैं, मैदानी इलाकों में पहाड़ों पे आके बरसते हैं। वो जो बरसते हैं बहुत सारा पानी जब इकट्ठा होता है तो वही नदियों का रूप ले लेता है, और फिर वही नदियाँ घूम फिर के मैदानी इलाकों से जाके दोबारा से समुद्र में मिल जाती हैं। तो इसी प्रकार से ग्रेविटी काम करती है। और ग्रेविटेशनल जो force होता है वो सिर्फ अट्रैक्टिव force है, ये किसी भी चीज़ को रिपेल नहीं करता है, हर चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने का काम करता है, किसी भी चीज़ को रिपेल नहीं करेगा कभी। अगर रिपेल कर रहा होता तो इंसान अर्थ के ऊपर थोड़ी रुकता। आपको खबर मिलती कि, अ, फलाना फलाना व्यक्ति।
अर्थ से बाहर फेंक दिया गया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, क्योंकि अर्थ हर चीज़ को अपनी तरफ खींच के रखने का काम करती है। ठीक है, this is called gravitation force. और ग्रेविटेशन force को एक बार मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, जिस भी ऑब्जेक्ट के पास मास है उन सभी के पास ग्रेविटेशन force है। यहाँ तक कि आप जिस चेयर के ऊपर बैठे होंगे, जिस पेन से आप लिख रहे होंगे, या आपके घर में कोई भी छोटा से छोटा ऑब्जेक्ट होगा, सभी के पास होता है ग्रेविटेशन force. सभी के पास मास होता है और उसी की वजह से एक force जनरेट होता है, उसको बोलते हैं ग्रेविटेशन force. अगर आप फॉर्मूला लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, ग्रेविटेशन force का फॉर्मूला आता है F is equal to G M one M two upon D square. ये आपका ग्रेविटेशन force का फॉर्मूला होता है। यानी कि ग्रेविटेशन force सिंपल सा दो ऑब्जेक्ट के मासेज का मल्टीप्लाई होता है और डिस्टेंस का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि उल्टा होता है। अगर डिस्टेंस बढ़ेगी तो ग्रेविटेशन force धीरे धीरे कम होता जाएगा। इसी प्रकार से जब आप अर्थ से दूर जाते जाते हो तो उसी वजह से क्या होता है, अर्थ के ग्रेविटेशन force वीक होता जाता है, और आप बहुत दूर चले जाते हो तो अर्थ का ग्रेविटेशन force बिल्कुल वीक हो जाता है, ना के बराबर होता है, हम कह सकते हैं जीरो हो जाता है। ठीक है, तो ये था आपका ग्रेविटेशन force. हर ऑब्जेक्ट अपनी हर चीज़ को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा। अब आप कहेंगे सर अगर हर ऑब्जेक्ट के पास ग्रेविटेशन force है तो अर्थ ही हमें अपनी तरफ क्यों खींचती है, माउंटेन हमें अपनी तरफ क्यों नहीं खींचते, या और कोई बड़ा ऑब्जेक्ट, कोई बड़ी बिल्डिंग है वो हमें अपनी तरफ क्यों नहीं खींचती? वो बेटा इसलिए नहीं खींचती क्योंकि उनका मास अर्थ के कंपैरिजन में बहुत कम है, नेग्लिजिबल है, ना के बराबर है। तो उसी वजह से उनके द्वारा जो ग्रेविटेशन force लगाया जा रहा होगा वो बिल्कुल नेग्लिजिबल है और अर्थ का जो मास है वो बहुत ज़्यादा है। तो इसी वजह से अर्थ क्या करती है, चीज़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। और कोई भी माउंटेन अर्थ के ऊपर अगर प्रेजेंट है तो वो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं करता है, क्योंकि अर्थ का ग्रेविटेशन force माउंटेन के मुकाबले बहुत ज़्यादा है। क्लियर हुआ टॉपिक? ठीक है, तो हमेशा याद रखना, ग्रेविटेशनल force हमेशा अट्रैक्टिव force होता है, और जो अर्थ का ग्रेविटेशनल force होता है बेटा उसी को ग्रेविटी भी कहा दिया, कह दिया जाता है। कई बार आपको नाम सुनने को मिलेगा व्हाट इज ग्रेविटी, तो आप बोल दोगे gravity is a force which is exerted by earth, ठीक है, जो अर्थ के द्वारा चीज़ों के ऊपर लगाई जाती है। और सिंपल सी बात है, ग्रेविटी भी ग्रेविटेशनल force ही है, तो ये भी क्या है, सिर्फ अट्रैक्टिव force होगा। चलो बेटा नेक्स्ट स्लाइड देखने की कोशिश करते हैं। अगला जो आपका force आता है नॉन कॉन्टैक्ट की कैटेगरी में, वो आता है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक force. अब तक हमने पढ़ लिया मैग्नेटिक force और आपका ग्रेविटेशनल force, और जो एक नॉन कॉन्टैक्ट force का जो एग्जांपल है, थर्ड जो आपका एग्जांपल है ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक force का। यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक force ऐसा force होता है जो, ठीक है, चार्ज के द्वारा, एक चार्ज के द्वारा दूसरे चार्ज के ऊपर लगाया जाता है, चार्ज बॉडीज के द्वारा दूसरी चार्ज बॉडी के ऊपर लगाया जाता है।
उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक force, यानी कि ऐसा force जो एक चार्ज बॉडी के द्वारा दूसरी चार्ज बॉडी या अनचार्ज बॉडी के ऊपर लगाया जाए, उसी को इलेक्ट्रोस्टैटिक force कहते हैं। एग्जाम्पल है बेटा, आपके सिंपल सा, आपके हाथ में पेन होगा, पेन को अपने हेयर्स के ऊपर रब करने की कोशिश करो, उसको जब आप अपने हेयर्स के ऊपर रब करोगे तो उसके ऊपर क्या हो जाएगा, चार्ज इकट्ठा हो जाएगा, और वो जो चार्ज इकट्ठा होगा उसी चार्ज से आप पेपर के छोटे छोटे टुकड़ों को पेन से अट्रैक्ट करवा सकते हो। कई बार आपने बहुत बार करके देखा होगा बच्चे खेलते हैं ऐसे, तो वो क्या करता है, पेन के ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज इकट्ठा हो जाता है, यानी कि चार्जेज इकट्ठे हो जाते हैं, ठीक है। और वही चार्जेस जब पेपर को अट्रैक्ट करते हैं, पेपर के ऊपर कोई चार्ज नहीं है, लेकिन वो क्या है, अनचार्ज बॉडी है, लेकिन जो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज होता है अनचार्ज बॉडी को भी क्या कर सकता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है, और चार्ज बॉडी को भी अट्रैक्ट कर सकता है, और चीज़ों को रिपेल भी कर सकता है। जिस प्रकार से यहाँ पे दिखा रखा, जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उनका ये सिंबल है बेटा, ये पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आपका इलेक्ट्रॉन्स आपको ये मूव होते दिख रहे हैं, इनको इलेक्ट्रॉन्स बोला जाता है। इलेक्ट्रॉन्स का इस प्रकार से सिंबल होता है, और ये जो आपको पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है ये प्रोटॉन्स है। तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्या करते हैं, प्रोटॉन के ऊपर है पॉजिटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन के ऊपर है नेगेटिव चार्ज, अपोजिट चार्ज हो गए, और अपोजिट चार्ज है तो बेटा ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। जैसे मैग्नेटिक force होते हैं सेम उसी प्रकार से होते। अगर नेगेटिव नेगेटिव चार्ज आ जाएंगे तो एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, ठीक है। और अगर आपके पॉजिटिव पॉजिटिव इकट्ठा हो जाएंगे तो क्या होगा, ये भी एक दूसरे को रिपेल करेंगे, क्योंकि like charges repel each other. वही सेम चीज लिख रखा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक force, ऐसा force जो किसी चार्ज बॉडी के द्वारा दूसरी चार्ज या अनचार्ज बॉडी के ऊपर लगाया जाए, उसी forces को इलेक्ट्रोस्टैटिक force कहा जाता है। Electrostatic force is the force that exerts that exist between electrically charge body, जो दो इलेक्ट्रिकली चार्ज बॉडी के बीच में एग्जिस्ट करता है उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक force. और बेटा इन दोनों अर्थ को अगर हम इस वर्ड को अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक को अगर तोड़ के देखें तो इलेक्ट्रो का मतलब होता है चार्ज और स्टेटिक का मतलब होता है चार्ज एट रेस्ट। स्टेटिक का मतलब होता है रेस्ट, इसको बोला जाता है रेस्ट, इसका मतलब होता है रेस्ट, ठीक है, रेस्ट। और इलेक्ट्रो का मतलब होता है चार्ज। अगर आपसे कोई पूछे what is the meaning of electrostatic, तो electrostatic is a branch of physics. अगर आप बड़ी क्लासों में जब जाओगे तो पढ़ोगे, वहां पे आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक वर्ड देखने को मिलेगा। उसका मतलब होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रो का मतलब चार्ज, स्टेटिक का मतलब चार्ज एट रेस्ट, तो इसलिए इसको बोल दिया जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक, ठीक है। तो ये इसका मतलब, इलेक्ट्रो का मतलब होता है चार्ज।
ये राइटिंग बेटा पेन से लिख रहे हैं तो इस वजह से टच पैड का यूज़ करते हुए लिख रहे हैं तो इस वजह से थोड़ी राइटिंग में प्रॉब्लम हो सकती है आपको जो हम लिख रहे हैं, तो इसको थोड़ा सा इग्नोर करने की कोशिश करना। इलेक्ट्रोस्टैटिक force समझ आया होगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक force ऐसा force होता है जो चार्ज बॉडी के द्वारा लगाया जाता है किसी दूसरी चार्ज बॉडी या अनचार्ज बॉडी के ऊपर। मैंने आपको एग्जांपल दे के बता दिया।